दोस्तों, Baghdad का नाम तो आपने जरूर सुना होगा। ये विश्व का एक प्रमुख नगर है और इसका अपना इतिहास है। इतिहास में इसकी अपनी एक छाप है और ये Iraq की राजधानी है। इसका नाम 600 ईसा पूर्व के Babylon के नाम वहाँ के राजा भागदत्त पर पड़ा है। यह नगर 4000 वर्ष पहले पश्चिमी यूरोप और सुदूर पूर्व के देशों के बीच समुद्री मार्ग के आविष्कार के पहले कारवां मार्ग का प्रसिद्ध केंद्र तथा नदी के किनारे इसकी स्थिति व्यापारिक महत्व रखती थी। मेसोपोटामिया के उपजाऊ भाग में स्थित Baghdad वास्तव में शांति और समृद्धि का केंद्र था। नौवीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों में यह अपने चरम सीमा पर था। उस समय यहाँ पर बुद्ध खलीफा की छत्र छाया में धनी व्यापारी एवं विद्वान लोग फला फूला करते थे। रेशमी वस्त्र एवं विशाल खपरेल के भवनों के लिए प्रसिद्ध Baghdad इस्लाम धर्म का केंद्र रहा है। यहाँ का औसत ताप लगभग 23 डिग्री से आसपास है और यहाँ वार्षिक वर्षा 7 इंच ही होती है। यहाँ खजूर तथा झाड़ियों के कुंज अधिक मिलते हैं। Baghdad Iraq में फारस की खाड़ी से 250 मील दूर दजला नदी के किनारे सागर तल से 120 फुट की ऊंचाई पर स्थित है। दोस्तों, Baghdad का वास्तविक पतन बारह ईस्वी में शुरू होता है, जब हलाकू नामक मंगोल ने मेसोपोटामिया पर अधिकार कर इस्लामी सभ्यता को नष्ट कर दिया था। 20वीं शताब्दी तक के कुछ समय को छोड़कर Baghdad कभी भी स्वतंत्र राजधानी नहीं बन पाया। वर्तमान समय में संसार की कई प्रमुख वायु सेवाएं यहाँ से गुजरती है। तुर्की तक रेल मार्ग बन जाने से इसका संपर्क सीधे भूमध्य सागर से हो गया। यहाँ से दरियों, ऊन, गोंद, खजूर और पशु चर्म यानी कि पशुओं की खाल का निर्यात तथा कपास और चाय का आयात करके ये पुनर्निर्यात करते हैं। यहाँ चिकित्सा, कला, कानून, इंजीनियरिंग, सैन्य शास्त्र आदि की शिक्षा का उचित प्रबंध है। यहाँ प्रसिद्ध पुरातत्व संग्रहालय है। नगर के पुराने भाग में मिट्टी के मकान, पतली तथा धूल भरी सड़कें देखने को मिल जाती है। आधुनिक भाग दर्शनीय है और यहाँ सुंदर सुंदर मस्जिदें और बाजार भी स्थित है। दो सौ उनतालीस शहरों में कराए गए एक सर्वे में राजनीतिक स्थिरता, अपराध, प्रदूषण के आधार पर Baghdad को आखिरी स्थान मिला। Baghdad से 100 किलोमीटर दूर उत्तर पूर्व में एक छोटा सा कस्बा है जिसका नाम है करबला। ये वही स्थान है जहां पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत हसन और हजरत हुसैन सत्य और न्याय की रक्षा के लिए शहीद हो गए थे। यहाँ उनकी जंग यजीदी फौज से हुई थी। पैगंबर इस्लाम के स्वर्गवास के 40 वर्षों के बाद 50 हिजरी कमरी 28 सफर को इमाम हुसैन शहीद हो गए थे। तो ये थी Baghdad से जुड़ी हुई कुछ रोचक जानकारियां। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आती है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।